जो छन्नी में चाय बचती है वो देखिए यहाँ पर मेरे पास है। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा बर्तन लेंगे, उसमें चाय डालेंगे। अब पानी डालकर सबसे पहले हम चाय पत्ती को धुलेंगे, क्योंकि चाय पत्ती में मीठा होता है। अगर आपकी चाय पत्ती में कुछ अदरक वगैरह हो, इलायची वगैरह हो, तो उसे आप निकाल दें हाथों से चुन करके। इसे दो बार धुल लेते हैं। चीनी निकालना बहुत ही आवश्यक है। आप चाहे तो इसे हाथों से, हल्के हल्के हाथों से मसल भी सकते हैं, या फिर दो तीन बार पानी से धुल कर निकाल देंगे, तभी अच्छे से इसका जो चीनी है वो निकल जाएगी। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास चाय पत्ती है एक बर्तन में, इसमें हम डालेंगे एक छोटा ग्लास के लगभग पानी, यानी कि ढाई सौ ग्राम के लगभग पानी। अब हम इसे बॉईल करेंगे। गैस ऑन कर लिया है, इसमें इस बर्तन को रख देती हूँ और बॉईल करने रख देती हूँ। इसे बॉयल होने देंगे। अच्छा सा जैसे चाय में उबाल आता है उसी तरह से जब उबाल आ जाएगा तो गैस को हम बंद कर देंगे। देख रहे हैं ना, अच्छी तरह से उबल रहा है। इससे चाय का सारा अर्क पानी में आ जाएगा। लेकिन इसके बाद भी जो चाय बचेगी हम उसे फेंकेंगे नहीं, उसे आप ले जा कर के छानने के बाद में अपने गमलों में डाल दीजिएगा। गुलाब का हो, गुड़हल का हो, या फिर किसी भी सब्जी का हो, एकदम बेस्ट खाद होती है ये होममेड चाय की जो खाद होती है। अब देखिए गैस को मैंने कर दिया है बंद। अब क्या करेंगे, दूसरा एक बर्तन लेते हैं, उसमें इस पानी को छान लेंगे। तो हमारे काम का है यहाँ पर पानी, काम की चाय भी है, लेकिन इस बार जो वीडियो आपको मैंने बनाकर दिखाया है, लेकिन जो आज का पॉइंट है, टॉपिक है, वो पानी के ऊपर है। तो ये जो पानी है इसे अब ठंडा होने देंगे पूरी तरह से। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इस तरह की एक बोतल में, स्प्रे बॉटल में इसे भर देंगे। आप सभी के घर में स्प्रे बॉटल्स होती हैं, अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो किसी नॉर्मल बॉटल में भी भर सकते हैं और ढक्कन खोल करके इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने देखिए स्प्रे बॉटल को लगा दिया है। अब एक मेरे यहाँ पर पास में एक नैपकिन है, आप कोई कपड़ा ले लीजिए। ये देखिए टेबल है, इस तरह की टेबल फर्नीचर सबके घर में होता है, किसी भी टाइप का फर्नीचर हो, सोफ़ा है, लकड़ी की कोई भी चीज़ है, इसमें हम थोड़ा सा स्प्रे करेंगे ये चाय का पानी, ठंडा पानी, और इसके बाद में हम इससे रुमाल से अच्छी तरह से रगड़ देंगे किसी कपड़े से। बहुत गजब की चमक आती है फ्रेंड्स, आप यकीन मानिए घर का जितना भी फर्नीचर है, खिड़कियां हैं और जितने भी शीशे हैं, आप उन्हें इनसे साफ़ कीजिए, क्योंकि हर किसी के घर में कॉलिन नहीं होता है, क्लीनर नहीं होता है, अगर ख़त्म हो गया है इस तरह इस्तेमाल करिए। यहाँ पर मेरे पास दूसरा टेबल भी है जिसमें हल्के हल्के दाग पड़ गए हैं, धब्बे पड़ गए हैं, क्योंकि हम टेबल में कुछ ना कुछ खाते हैं, चाय पीते हैं, कुछ मीठा खाते हैं, तो थोड़ा सा रह जाता है और नॉर्मल क्लीनिंग से वो नहीं निकलता है और चमक नहीं आती है। गीले कपड़े से पोंछने से लकड़ियों की चमक चली जाती है फर्नीचर की। आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पर कि कितना बढ़िया से ये फर्नीचर साफ़ हुआ है, एकदम चिकना और बढ़िया शाइनिंग देगा। आपकी जो ये लकड़ी है, लकड़ी के जो कलर है वो भी बरकरार रहता है, शाइनिंग बरकरार रहती है। इसी तरह से आपके घर में जितने भी बहुत सारे खिड़की और दरवाजे होते हैं, आप उन्हें ऐसे साफ़ कर सकते हैं।
अंतर देख सकते हैं, जिस तरफ साफ़ किया है जिस तरफ नहीं किया है। अब यहाँ देखिए मेरे घर में आउटर साइड में, बैक साइड में एक मिरर लगा हुआ है वॉश बेसिन के पास में, जो बहुत गंदा हो जाता है धूल मिट्टी और पानी की वजह से। तो आप देखेंगे नॉर्मल तो शीशा में चमक अच्छे से नहीं आती है, इसमें मैंने थोड़ा सा स्प्रे कर दिया है और अब एक नैपकिन या कपड़े की सहायता से इसे अच्छे से मैं क्लीन कर देती हूँ। कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल कॉलन से भी अच्छी चमक आएगी। आप देख भी पा रहे होंगे बैक साइड पे आपको दिख रहा होगा। और देखिए मिनटों में, मिनटों मिनट भी नहीं लगे, कुछ सेकंड्स में ही शीशा एकदम चमकदार हो गया है। तो इसी तरह से आप खिड़की के जो आपके शीशे हैं या कोई और भी घर के जो ग्लासेस हैं आप उन्हें साफ़ कर सकते हैं। और इस चाय पत्ती से या पानी से आप बर्तन भी साफ़ कर सकते हैं। वाइट क्रॉकरी जो होती है, चीनी मिट्टी के बर्तन होते हैं या फिर कांच के बर्तन, उन्हें भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए शीशा कितना बढ़िया चमकने लगा है, पहले इसमें कितने धब्बे थे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक और शेयर करना तो बनता ही है।